High School Classes के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको इकाई पाँच और इकाई छः मतलब अध्याय पाँच और अध्याय छः के सारे क्वेश्चन डिटेल में बताने वाले हूँ। चाहे वह ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो, चाहे दो दो नंबर का क्वेश्चन हो, चाहे तीन तीन नंबर का क्वेश्चन हो, सारे क्वेश्चन में आपको इस वीडियो में डिटेल्स बताऊंगा। इस वीडियो को आप देख लेते हैं तो पक्का 12 से 15 नंबर आप अपने एग्जाम में आसानी से लाएंगे और पांच और छह पार्ट का कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आपसे ना आए। इसलिए चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपके सामने जो आते हैं। पहला प्रश्न है, अपरिभाषित पदों के रूप में माना जाता है। देखिए, इनमें से कौन सी ऐसी आकृति है जिसको हम परिभाषित नहीं कर सकते? ठीक है, समझिएगा, चतुर्भुज को हम परिभाषित कर सकते हैं। ठीक है, चार भुजाओं से बंद आकृति चतुर्भुज कहलाती है। वृत्त को भी हम परिभाषित कर सकते हैं, त्रिभुज को भी परिभाषित करते हैं, लेकिन बिंदु को अच्छे से अभी तक परिभाषित नहीं किया गया है। ठीक है, बिंदु की हर जगह अलग अलग परिभाषा परिभाषाएं लिखी होती हैं, जिस वजह से करेक्ट आंसर हो जाएगा बिंदु। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारत में सुलभा सूत्र, क्या लिखा है? सुलभा सूत्र ग्रंथ महत्वपूर्ण था। मतलब सुलभा सूत्र ग्रंथ का उपयोग किसके लिए किया जाता है? त्रिभुजों के लिए, चतुर्भुज के लिए, ज्यामितीय रचनाओं के लिए, वृत्त के लिए। तो इसका जो सही जवाब होगा स्टूडेंट वो हो जाएगा ज्यामितीय रचनाओं के लिए। आपको ऑप्शन नंबर सी पर टिक करना है। अपने भाग से बड़ा होता है क्या? देखिए, यदि हम कोई भी फिगर लेते हैं, चाहे चतुर्भुज लें चाहे त्रिभुज लें, यदि हम पूरा त्रिभुज लेते हैं और उसका पार्टीशन करते हैं तो जो पूरा त्रिभुज होगा अपने पार्टीशन से बड़ा होगा, मतलब जो पूर्ण होगा। ठीक है, यहाँ पे आपको क्या लिखना पड़ेगा? पूर्ण। तो पूर्ण जो होगा किसी भी आकृति का वो अपने भाग से क्या होगा? बड़ा होगा। तो आपको करेक्ट उत्तर क्या लिखना है? पूर्ण। ठीक है, अब हम चलते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए पे। तो पहला प्रश्न आपका है, अपने भाग से बड़ा होता है। देखिए सेम रिपीट क्वेश्चन, तो आपको यहाँ पे भी क्या लिखना है? पूर्ण। पूर्ण जो होता है अपने भाग से बड़ा होता है। अगला प्रश्न है, वे वस्तुएं जो एक ही वस्तुओं के आधे परस्पर क्या होते हैं? बराबर होते हैं। मतलब यदि कोई दो वस्तु है और किसी आधे वस्तु के बराबर है तो दोनों वस्तु क्या हो जाएंगी? बराबर हो जाएंगी। तो आपको लिखना है बराबर होते हैं। यूक्लिड ने अपनी प्रसिद्ध कृति एलिमेंट्स को कितने अध्याय में विभाजित किया है? तो आपको यहाँ पे याद रखना है स्टूडेंट, तेरह अध्याय में। कितने अध्याय में? तेरह अध्याय में, थर्टीन अध्याय पे। ठीक है, अगला प्रश्न क्या है, एक ठोस की कितनी विमाएं होती हैं? तो जो ठोस होता है, जैसे आपका कोई भी ठोस हो गया, आप एक पत्थर ले लीजिए, ठीक है, या आप कोई भी शेप ले लीजिए, उसमें मुख्यतः तीन विमाएं होती हैं, उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। तो आपको क्या लिखना है यहाँ पे? तीन विमाएं होती हैं। पृष्ठ की परिसीमा क्या होती है? तो आपको यहाँ पे लिखना है वक्र होती है। क्या होती है स्टूडेंट? वक्र होती है, ये आपको याद रखना है। अब हम चलते हैं सत्य और असत्य पर।
अगला प्रश्न आप लोग के सामने है, देखिए पहला सत्य और असत्य का क्या लिखा हुआ है, एक ठोस की परिसीमाएं पृष्ठ होती हैं, बताना है सत्य है कि असत्य। तो एक ठोस की परिसीमाएं पृष्ठ होती हैं, ये बात बिल्कुल सत्य है। एक बिंदु की कोई बीमा नहीं होती, मतलब बिंदु की ना चौड़ाई होती ना लंबाई ना ऊंचाई, ये भी क्या है, सही है। पिरामिड का आकार आधार बहुभुज होता है। देखिए कोई भी आप पिरामिड लेंगे तो उसका आधार या तो त्रिभुजाकार होगा या तो चतुर्भुज होगा, मतलब कोई ना कोई बहुभुज होगा। तो ये भी क्या लिखा हुआ है, सत्य लिखा हुआ है। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न आप लोग के सामने है, एक ही वस्तुओं के दोगुने परस्पर बराबर होती हैं, बिल्कुल सही बात है। यदि दो वस्तुएं हैं और दोनों का हम दोगुना लिख लेंगे तो आपस में बराबर होंगे, बिल्कुल सही बात है। यूक्लिड एलिमेंट में साध्यों की कुल संख्या चार सौ पैंसठ है। याद रखिएगा एलिमेंट्स में साध्य कितनी है चार सौ पैंसठ और प्रमेय कितने हैं तेरह, तो चार सौ पैंसठ और तेरह आपको याद रखना है। अब हम चलते हैं सही जोड़ी बनाइए। पहला प्रश्न क्या लिखा हुआ है आप लोग के सामने, यूक्लिड ज्यामिति, तो इसको आपको मिला देना है एक ही तल में बनी आकृतियां, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता में प्रयुक्त ईंट, इसको किससे आपको मिला देना है स्टूडेंट, तो मिला देना है चार अनुपात दो अनुपात एक का अनुपात। प्रत्येक ईंट में अनुपात क्या था, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई का चार अनुपात दो अनुपात एक। वे वस्तुएं परस्पर संपाती होती हैं, ठीक है। इसमें आपको लिखना है जो एक दूसरे के बराबर होती हैं। जो वस्तुएं एक दूसरे के बराबर होती हैं हमेशा संपाती होती हैं, या उल्टा करके दे सकता है जो वस्तुएं संपाती होती हैं हमेशा एक दूसरे के बराबर होती हैं, याद रखना है। अगला प्रश्न है, आयतों त्रिभुजों और समलंबों से संयोजित आकारों की वेदियां, ठीक है, ये क्या कहलाता है, तो इसमें आपको लिखना है सार्वजनिक पूजा स्थलों, ठीक है। इसके बाद चार भुजाओं वाला बहुभुज तो चतुर्भुज होता है। एक शांत रेखा को, तो इसको हमेशा आता है, क्या लिखेंगे, अनिश्चित रूप से क्या किया जा सकता है, बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। अब हम चलते हैं एक वाक्य या एक शब्द में उत्तर लिखिए। तो इसमें आपको क्या याद करना है, यूक्लिड की अभिधारणा लिखिए। तो यूक्लिड की अवधारणा क्या थी, कोई एक अवधारणा आपको लिखना है तो आपको लिख देना है एक बिंदु से अन्य बिंदु तक एक सीधी रेखा खींची जा सकती है। फॉर सपोज आपके पास दो बिंदु हैं, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, तो दोनों बिंदुओं को मिलाकर केवल आप एक रेखा खींच सकते हैं स्टूडेंट, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। फिर क्या लिखा है, पूर्ण अपने भाग से बड़ा होता है, यह कौन सी अभिग्रहित है, ठीक है। तो ये यूक्लिड की पांचवी अभिग्रहित है। कौन सी, पांचवी। अभिग्रहित किसे कहते हैं, देखिए याद रखिएगा, अवधारणा और अभिग्रहित दो चीजें होती हैं, ठीक है। तो अभिग्रहित क्या होता है, जिन्हें सिद्ध नहीं किया जा सकता, और अवधारणा जिन्हें सिद्ध किया जा सकता है, ठीक है। तो अभिग्रहित क्या होता है, जिन्हें सिद्ध नहीं किया जा सकता।
अब हम चलते हैं स्टूडेंट, जो आपके दो दो नंबर के प्रश्न हैं उसमें क्या क्या प्रश्न आती हैं वो देख लेते हैं, ठीक है। तो मुख्यतः इस चैप्टर से परिभाषाएं आती हैं। तो पहला परिभाषा आती है समांतर रेखाएं। तो समांतर रेखा बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। ऐसी दो रेखाएं जिनके बीच की दूरी, जिनके बीच की दूरी सभी जगह पर क्या हो, समान हो। आप इस परिभाषा को हटाइए, आप अपनी लैंग्वेज में क्या लिखेंगे, ऐसी दो रेखाएं जिनके बीच की दूरी सभी जगह समान हो, ठीक है, सभी जगह क्या हो, समान हो, वो क्या है, समांतर रेखा है। या दूसरे प्रकार से आप कैसे परिभाषित कर सकते हैं, ऐसी रेखाएं जो एक दूसरे को किसी बिंदु पर प्रतिच्छेद ना करें, मतलब ऐसी रेखाएं जो एक दूसरे को एक भी बिंदु पर प्रतिच्छेद ना करें तो आपस में समपाती सॉरी समांतर रेखाएं कहलाती हैं। यदि समांतर नहीं है स्टूडेंट तो कहीं ना कहीं जाके इंटरसेक्ट जरूर करेंगी, एक दूसरे को काटेंगी जरूर। तो यदि समांतर है तो कभी नहीं काटेंगी। लंब रेखाएं क्या होती हैं, यदि किन्हीं दो रेखाओं के बीच, क्या आपको लिखना है, यदि किन्हीं दो रेखाओं के बीच 90 डिग्री का कोण बनता है तो आपस में क्या कहलाती हैं, लंब रेखाएं कहलाती हैं। इस परिभाषा को आप याद मत रखिए, केवल क्वेश्चन देख लीजिए कि ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम में। लिखना कैसे है मैं आपको बता रहा हूं। लंब रेखा क्या होती है, ऐसी रेखाएं जिनके बीच हमेशा 90 डिग्री का कोण बनता है, लंब रेखाएं कहलाती हैं। रेखाखंड क्या होता है, तो रेखाखंड आपको पता होगा, आप छठवीं सातवीं पढ़े होंगे, ठीक है। जिसका कोई अंतिम, देखिए क्या आपको लिखना है, जिसके दो अंतिम बिंदु होते हैं वो क्या है, रेखाखंड है, और जिसका कोई अंतिम बिंदु नहीं होता वो क्या होता है, रेखा। देखिए यहाँ पे आपका ये क्या है, ये रेखा है, ठीक है, रेखाखंड पूछा लेकिन रेखा दिया है। आपको क्या लिखना है, ऐसी आकृति जिसके दो अंतिम बिंदु हो वो क्या कहलाता है, रेखाखंड, या रेखा का ऐसा भाग जिसके दो अंतिम बिंदु हो रेखाखंड कहलाता है। वृत्त की त्रिज्या क्या होती है, तो त्रिज्या को आप कैसे परिभाषित करेंगे, देखिए त्रिज्या को आपको बताना है वृत्त के केंद्र से, क्या लिखना है, केंद्र से परिधि तक की दूरी क्या कहलाती है, त्रिज्या कहलाती है। ये आपका केंद्र हो गया, ये परिधि हो गई, तो केंद्र से परिधि तक की दूरी क्या कहलाती है, त्रिज्या कहलाती है, याद रखिएगा। अगला क्या है आपके सामने परिभाषित करने को, वर्ग। तो वर्ग को कैसे परिभाषित करेंगे, ऐसा आयत, ठीक है, जिसकी लंबाई चौड़ाई बराबर हो, ऐसा आयत जिसकी लंबाई चौड़ाई बराबर हो वो क्या कहलाता है, आपका वर्ग कहलाता है, ठीक है। ऐसा आयत जिसकी लंबाई चौड़ाई क्या हो, आपस में बराबर हो, वर्ग कहलाएगा। इसके बाद डियर स्टूडेंट जो कुछ क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में हमेशा आते हैं, ठीक है, इसको जरूर अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। क्या लिखा है देखिए, इसको मैं आपको समझा के बताऊंगा कॉपी पेन में। क्या लिखा है, ए और बी के बीच बिंदु सी ऐसा स्थित है कि ए सी बी सी के बराबर है। ए सी किसके बराबर है? बी सी के बराबर है। हमें सिद्ध करना है कि ए सी जो है ए बी का आधा है। देखिए पहले तो आप दिए गए इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग फिगर बनाएंगे। ए बी के बीच एक बिंदु सी स्थित है। देखिए समझिएगा, यहाँ पे एक रेखाखंड हो गया, यहाँ पे ए बी, ए और बी। क्या बोला गया है? इनके बीच में एक बिंदु सी स्थित है। एक बिंदु क्या हो गया? सी स्थित है। इस प्रकार से स्थित है कि जो ए सी है डियर स्टूडेंट किसके बराबर है? ए सी बराबर है बी सी के। ए सी किसके बराबर है? बी सी के बराबर है। ये चीज आपको याद रखना है। अब देखिए ए सी यहां से लेके यहां तक ये ए सी हुआ और यहां से यहां तक ये बी सी हुआ, ये दोनों आपस में बराबर हैं। हमें सिद्ध क्या करना है स्टूडेंट, यहाँ पे आप लिखेंगे सिद्ध करना है हमें कि जो ए सी है, ठीक है, ए सी है किसके बराबर है? हाफ ऑफ ए बी के बराबर है। ये हमें क्या करना है? सिद्ध करना है, ठीक है। तो कैसे हम करेंगे यहाँ पे समझिएगा थोड़ा सा स्टूडेंट। देखिए यदि हम यहाँ पे ए से बी तक जाएं, हम यहाँ पे यदि ए बी का मान निकालें स्टूडेंट, तो ए बी का जो मान होगा वो क्या हो जाएगा? ए बी का जो मान होगा वो हो जाएगा ए सी प्लस सी बी। ऐसा हम लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? बिल्कुल लिख सकते हैं। देखिए हमने क्या किया, ए सी प्लस सी बी किसके बराबर होगा? ये होगा स्टूडेंट ए से बी के बराबर, मतलब ए बी के बराबर होगा। अब देखिए क्वेश्चन में दिया है ए सी बी सी आपस में क्या है? बराबर है। ए सी और बी सी आपस में बराबर है, तो जहां पे बी सी लिखा है वहां पे आप क्या लिख देंगे? ए सी लिख देंगे। तो यहाँ पे आपके पास क्या हो जाएगा? ए बी बराबर हो जाएगा dear student A C plus B C के बराबर जगह में आप क्या लिख देंगे? ए सी लिख देंगे। क्यों? क्योंकि ए सी बी सी आपस में बराबर है, क्वेश्चन में ही दिया है। अब यहाँ पे आप क्या लिख सकते हैं, ए बी बराबर ए सी और ए सी को जोड़ देंगे तो टू ए सी आ जाएगा। कितना आ जाएगा? टू ए सी। तो यहाँ से आप ए सी का मान निकालना चाहें डियर स्टूडेंट तो दो इधर आ जाएगा तो कितना हो जाएगा? एक बटे दो ए बी। ये आपका करेक्ट आंसर, करेक्ट उत्तर हो जाएगा। यही आपको सिद्ध करना था, ठीक है। ए सी बराबर हाफ ए बी। कितना सरल है देखिए। ये क्वेश्चन डेफिनेटली आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। अगला प्रश्न है, निम्न आकृति में ए सी बी डी के बराबर है। इस आकृति को ध्यान से देखिए, ए सी किसके बराबर है? बी डी के बराबर है। हमें सिद्ध करना है कि ए बी बराबर है सी डी के। 2023 में आया है, बिल्कुल रिपीट हो सकता है, पूरी संभावना है। तो चलिए इसको भी देख लेते हैं कैसे सिद्ध करना है। ए सी बराबर है बी डी के, ठीक है। देखिए एक आपके सामने आकृति दी हुई है ऐसे, यहाँ पे आपके सामने ए है, इसके बाद यहाँ पे बी है, यहाँ कहीं पे सी है, यहाँ लास्ट पे क्या है? डी। क्या दिया हुआ है स्टूडेंट, यहाँ पे दिया हुआ है कि जो ए सी है किसके बराबर है? बी डी के बराबर है। ए सी किसके बराबर है? यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी, यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी के बराबर है। ए सी बराबर है बी डी की। ये क्वेश्चन में क्या है, दिया है।
हमें सिद्ध क्या करना था, ए बी बराबर है सी डी के। अब देखिए समझिएगा, ए सी बराबर है बी डी के। यहाँ पे आप कैसे इसको प्रूफ करेंगे, लिखेंगे चूंकि, ठीक है, चूंकि का साइन ऐसे होता है स्टूडेंट, दो बिंदु ऊपर एक नीचे। ए सी किसके बराबर है, ए सी बराबर है बी डी के, याद रखिएगा। हम क्या करेंगे स्टूडेंट, दोनों ओर बी सी घटा देंगे। क्या करेंगे, यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा दोनों ओर बी सी घटाने पर, दोनों ओर बी सी क्या करने पर, घटाने पर। अब समझिएगा, दोनों तरफ हम बी सी घटाएंगे तो ए सी माइनस बी सी हो जाएगा, ए सी माइनस बी सी, और इधर हो जाएगा बी डी माइनस बी सी। ठीक है, देखिए कितना सरल है। अब हम ए सी में से, देखिए ए से सी तक था, ए सी में यदि हम बी सी घटा देंगे तो क्या मिलेगा, ए से बी तक बचेगा ना। ए सी में भाई हम बी सी घटा देंगे तो ए बी बचेगा, तो यहाँ पे हमारे पास क्या बचा, ए बी बचा। और इसी तरह डियर स्टूडेंट यहाँ पे हम बी डी में बी सी घटा देंगे, पूरा है बी डी, बी सी हमने घटा दिया तो क्या बचेगा, सी डी बचेगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे ए बी किसके बराबर हो जाएगा, सी डी के बराबर हो जाएगा। स्टूडेंट यही हमें प्रूफ करना था, ठीक है, कि ए बी जो है सी डी के बराबर, यहाँ पे हम लास्ट में लिख देंगे proved, P R O V E D, proved. ठीक है, ये प्रूव्ड हो गया, प्रूव्ड कर दिया हमने। ठीक है, अब इसके बाद एक और क्वेश्चन आता है, ठीक है, इसको भी आप देख लीजिए, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे। ठीक है, इसके बाद जो कुछ और क्वेश्चन आती हैं, कोई चार परिभाषा, जैसे बिंदु की परिभाषा, तो आप लिख लेंगे यूक्लिड के अनुसार, ठीक है, बिंदु वह भाग है जिसका कोई भाग नहीं होता। ठीक है, इसके बाद रेखा क्या है, चौड़ाई रहित लंबाई होती है। यूक्लिड के अनुसार बताना है तो आप ऐसा बताएंगे, रेखा जो होती है चौड़ाई रहित लंबाई होती है। किनारा क्या होते हैं, पृष्ठ के किनारे रेखाएं होती हैं। ठीक है, और पृष्ठ क्या होता है, पृष्ठ वह है जिसकी लंबाई चौड़ाई होती है, ये। ठीक है, इसके बाद जो प्रश्न आता है दो अभिग्रहित लिखना है, याद रखिएगा आपको पांचों अभिग्रहित याद कर लेना है यूक्लिड के। ठीक है, पहला अभिग्रहित क्या है, वे वस्तुएं जो एक ही वस्तु के बराबर होती हैं, एक दूसरे के बराबर होती हैं। इसके बाद जो पूर्ण होता है अपने भाग का हमेशा क्या होता है, बड़ा होता है, ये याद करना है। तो डियर स्टूडेंट, पांच पार्ट के सारे क्वेश्चन मैंने आपको समझा दिया। 11 मार्च के दिन एक भी क्वेश्चन इस इन क्वेश्चन से बाहर नहीं आएगा। ठीक है, तो इन प्रश्नों को आप अच्छे से तैयार कर लीजिए। अब हम चलते हैं अध्याय 6 पर और एक एक क्वेश्चन को डिटेल में समझते हैं। एक भी क्वेश्चन इस वीडियो से बाहर नहीं जाने वाला है 5 और 6 पार्ट से। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पूर्ण कोण का मान कितना होता है, मतलब जो कंप्लीट एंगल होता है कितने डिग्री का होता है, तो होता है स्टूडेंट 360 डिग्री का। एक पूरा सर्किल आप लेंगे कितने डिग्री का होता है, 360। तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, 360। याद नहीं रखना है, आपको समझना है स्टूडेंट, ठीक है, याद नहीं करना है। दो कोण जिनका योग 180 डिग्री हो क्या कहलाते हैं, तो याद रखिए यदि किन्हीं दो कोणों का योग 180 है तो संपूरक कहलाएंगे, और यदि किन्हीं दो कोणों का योग 90 डिग्री है, क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है, दो कोण जिनका योग 90 डिग्री है तो क्या कहलाएंगे, तो आपको लिखना है पूरक, सम को हटा देना है, पूरक कोण लिखना है। ठीक है, एक होता है कॉम्प्लीमेंट्री मतलब पूरक, एक होता है सप्लीमेंट्री मतलब संपूरक।
न्यून कोण की जो माप होती है कितनी होती है? न्यून कोण जो होता है स्टूडेंट वो जीरो डिग्री से ज़्यादा होता है और नब्बे डिग्री से बड़ा होता है, तो आपको जीरो से नब्बे लिख देना है। अब हम चलते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। देखिए सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, अब इन क्वेश्चन को भी हम देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है आपके सामने, ठीक है। यदि दो रेखाएं परस्पर प्रतिच्छेद करें तो शीर्ष अभिमुख कोण क्या होते हैं? देखिए दो रेखाएं हैं आपके पास, एक दूसरे को प्रतिच्छेद करें, ऐसे कहाँ पे मैं आपको बता दूं, ये देखिए यहाँ पे दो रेखाएं यदि एक दूसरे को प्रतिच्छेद करें तो शीर्ष अभिमुख कोण हमेशा बराबर होते हैं, समान होते हैं। आपको क्या लिखना है? बराबर होते हैं। अगला प्रश्न आप लोग के सामने है, देखिए क्या लिखा है, यदि तीन से अधिक बिंदु एक ही रेखा पर स्थित हो तो वो क्या कहलाते हैं? देखिए इस फिगर पे आप देखिए ध्यान से, तीन से ज्यादा बिंदु एक ही रेखा पर स्थित हैं तो इन सभी बिंदुओं को कहते हैं स्टूडेंट कॉलिनियर या हिंदी में संरेख बिंदु। क्या कहते हैं? संरेख बिंदु कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम में हमेशा आता है। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये आपके सामने आ गया, क्या लिखा हुआ है, दो कोण जिनका योग 90 डिग्री हो क्या कहलाते हैं बेटा? कॉम्प्लीमेंट्री, मतलब पूरक कोण कहलाते हैं। सभी समकोण एक दूसरे के क्या होते हैं? लंब होते हैं, याद रखिएगा सभी समकोण एक दूसरे पर या एक दूसरे को लंब होते हैं, ठीक है। अब चलते हैं सत्य असत्य पे। देखिए सत्य सत्य पे क्या लिखा है, यदि दो रेखाएं परस्पर प्रतिच्छेद करें तो शीर्ष अभिमुख कोण बराबर होते हैं, बिल्कुल सही है, अभी अभी हमने आपको बताया। वह कोण जो 180 डिग्री से अधिक हो परंतु 360 डिग्री से कम हो, प्रतिवर्ती कोण। प्रतिवर्ती कोण की परिभाषा ही होती है डियर स्टूडेंट 180 से ज्यादा और 360 से कम, तो ये स्टेटमेंट भी क्या है, ट्रू है। ऋजु कोण का मान 360 डिग्री होता है, नहीं होता, 180 होता है। 360 क्या होता है बेटा, संपूर्ण कोण, पूर्ण कोण, ठीक है। तो आपको लिखना है असत्य। अब हम चलते हैं सही जोड़ी बनाइए, तो सही जोड़ी बनाइए भी देख लीजिए, कुछ खास इसमें भी नहीं है। क्या लिखा है, एक रेखा का वह भाग जिसका अंतः बिंदु हो क्या कहलाता है। देखिए यदि एक अंतः बिंदु है तो क्या कहलाएगा, किरण कहलाएगा। क्या कहलाएगा स्टूडेंट, किरण कहलाएगा। आपको क्या लिख देना है यहाँ पे, किरण, ठीक है। अगला प्रश्न है शीर्ष अभिमुख कोणों की माप, तो शीर्ष अभिमुख कोणों की माप क्या होती है, समान होती है। उभयनिष्ठ अंतः बिंदु, ठीक है, तो इसमें आपको लिखना है शीर्ष। प्रतिवर्ती कोण क्या है, तो ये देख सकते हैं, ये वाला कोण प्रतिवर्ती कोण है, 180 से ज्यादा 360 से कम। ऋजु कोण क्या होता है, ऋजु कोण आपका जो होता है स्टूडेंट, देखिए ऋजु कोण ये आपका दिख गया 180 डिग्री का, ये क्या है, ऋजु कोण है। एक ही रेखा के समांतर खींची गई दो रेखाएं क्या होती हैं, तो बराबर होती हैं, समान होती हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है 70 डिग्री है तो आपको लिख देना है एक न्यून कोण है। क्या है, न्यून कोण है।
अगला प्रश्न डियर स्टूडेंट आप लोग के सामने है, संपूरक कोण क्या होते हैं? देखिए एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर लिखना है। तो संपूरक कोण, देखिए संपूरक और पूरक में हमेशा दो कोण होते हैं और दोनों कोणों का योग यदि 90 डिग्री है तो पूरक कोण है, और यदि किन्हीं दो कोणों का योग 180 डिग्री है तो क्या है, संपूरक कोण है। तो यहाँ पे आपको लिखना है जिन दो कोणों का मान 180 डिग्री होता है या जिन दो कोणों का योग 180 डिग्री होता है क्या कहलाते हैं, संपूरक कहलाते हैं। एक ऋजु कोण की माप क्या होती है? तो ऋजु कोण आपको पता है 180 डिग्री का होता है, तो यहाँ पे आपको लिखना 180 डिग्री, ठीक है। अगला प्रश्न है, समबाहु त्रिभुज के प्रत्येक कोण की माप क्या होती है? समबाहु त्रिभुज मतलब तीनों भुजा बराबर और साथ ही साथ तीनों कोण बराबर। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180, 180 में हम तीन का भाग दे देंगे, कितना आ जाएगा 60 डिग्री, तो करेक्ट उत्तर 60 हो जाएगा। दो भिन्न बिंदुओं से होकर कितनी रेखाएं खींची जा सकती हैं? आपके पास दो भिन्न बिंदु हैं तो केवल और केवल एक रेखा खींची जा सकती है। इसका उत्तर होगा केवल केवल एक, ठीक है। अब हम सीधा स्टूडेंट आते हैं दो नंबर और तीन नंबर के जो आपके एग्जाम में प्रश्न आएंगे उन पर। तो पहला प्रश्न आप लोग के सामने है, आकृति में रेखाएं ए बी और सी डी बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करती हैं। देखिए एक रेखा सी डी है, एक ए बी है, एक दूसरे को बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करती हैं। Angle A O C plus angle B O E बराबर सत्तर। ए ओ सी मतलब ये वाला कोण और ये वाला कोण, इन दोनों का योग सत्तर दिया है। एंगल बी ओ डी बराबर चालीस, बी ओ डी ये वाला एंगल चालीस दिया है। हमें एंगल बी ओ ई निकालना है और एंगल सी ओ ई का प्रतिवर्ती निकालना है। देखिए आपका solution ये है, लेकिन आपको ऐसे नहीं लिखना है, ठीक है। कैसे लिखना है एग्जैक्ट solution, रियल solution मैं आपको दे रहा हूं, जिसको लिखने को आपको पूरे नंबर मिलेंगे यदि आप ऐसा लिखेंगे तो, ठीक है। सबसे पहले आप लिखेंगे स्टूडेंट यहाँ पे हमें दिया क्या क्या है, हमें क्वेश्चन में दिया है angle A O C plus B O E, इसका और इसका योग दिया है सत्तर डिग्री, तो पहले हम ये लिख लेंगे, ठीक है। इसके बाद B O D, B O D ये कितना दिया है चालीस, तो चालीस लिख लेंगे। देखिए यदि दो नंबर में आएगा तो आप दिया है ना भी लिखेंगे तब भी चलेगा, यदि तीन या चार नंबर में आता है तो आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। हमें ज्ञात क्या करना है ये हम लिख लेंगे। अब यहाँ पे आप एक चीज समझिएगा, यदि बी ओ डी ये वाला एंगल चालीस है तो इसके सामने ये जो कोण होगा इसका शीर्ष अभिमुख कोण होगा, इसका वर्टिकली अपोजिट एंगल होगा और ये दोनों बराबर होंगे। तो यदि ये चालीस है बेटा तो एंगल ए ओ सी भी कितना हो जाएगा चालीस। तो हमने लिख दिया एंगल ए ओ सी कितना हो गया चालीस। कैसे, तो शीर्ष अभिमुख कोण से, ठीक है। शीर्ष अभिमुख कोण आपस में बराबर होते हैं जिस वजह से ये चालीस। अब ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन में दिया है ये वाला और ये वाला, इन दोनों कोणों का योग कितना है, सत्तर है, ये दिया है। अब सत्तर में से ये वाला हमको पता चल गया कि चालीस है, तो ये वाला कितना होगा, यदि हम सत्तर में इस वाले को घटा दें तो ये हमको मिल जाएगा। तो वही हमने किया स्टूडेंट, यहाँ पे angle A O C plus angle B O E बराबर सत्तर है। चूंकि ए ओ सी का मान हमने चालीस निकाल लिया तो यहाँ पे हम चालीस रख देंगे तो बी ओ ई का मान मिल जाएगा, चालीस का हम पक्षांतर करेंगे तो कितना मिल जाएगा, तीस डिग्री। कितना मिल जाएगा स्टूडेंट, तीस डिग्री मिल जाएगा। ठीक है, ये आ गया। अब बी ओ ई हमने निकाल लिया, हमें क्या चाहिए, सी ओ ई चाहिए। ध्यान से देखिए सी ओ ई, अब देखिए ये एक सीधी रेखा है और सीधी रेखा पर बनने वाले सभी कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है। ठीक है, एक तरफ यदि हम लें तो इसका, इसका और इसका, इन तीनों का योग कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी। तो ये हमने लिख लिया है, तीनों का योग कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी, तो तीनों का योग एक सौ अस्सी। अब हमको इस वाले कोण और इस वाले कोण, इन दोनों का योग पता है, एक चालीस है एक तीस है, दोनों मिला के सत्तर है, तो हमने इनके जगह पे कितना लिख दिया, सत्तर। सत्तर प्लस एंगल सी ओ ई बराबर एक सौ अस्सी, सत्तर का पक्षांतर करेंगे डियर स्टूडेंट तो कितना आ जाएगा, एक सौ दस आ जाएगा। अब इसका प्रतिवर्ती बोला था तो प्रतिवर्ती निकालने के लिए क्या करेंगे, तीन सौ साठ में से जिसका प्रतिवर्ती निकालना है उसको घटा देंगे, तो तीन सौ साठ में एक सौ दस घटाएंगे तो दो सौ पचास आपका करेक्ट आंसर। ठीक है, अब हम चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, क्या लिखा है क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने देखिए। इस आकृति में ए अनुपात बी दिया है कितना, दो अनुपात तीन, हमें सी ज्ञात करना है। तो चलिए बहुत ही आसानी से इसको भी हम समझते हैं। तो डियर स्टूडेंट देखिए, पहले तो हम फिगर बना लेंगे। ए और अनुपात बी, इन दोनों का अनुपात दिया था दो अनुपात तीन और ए दिया था पी ओ बाई, ये वाले एंगल कितना है नब्बे, तो हम कितना लिख लेंगे नब्बे। अब याद रखिएगा डियर स्टूडेंट, इन दोनों का मान कितना है ए अनुपात बी, तो हम एक को दो एक्स मान लेंगे, एक को तीन एक्स मान लेंगे, क्योंकि इनका अनुपात दो अनुपात तीन है। तो ये हम मान लेंगे दो एक्स, माना ए बराबर दो एक्स और बी बराबर कितना मान लेंगे तीन, ठीक है, तीन एक्स मान लेंगे। अब यहाँ पे आप यदि ध्यान से देखें तो इसका, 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 इन तीनों का जोड़ कितना होगा, एक सौ अस्सी होगा। तो ए का मान हमने माना दो एक्स, बी का मान तीन एक्स और पी ओ बाई कितना है नब्बे। इन सभी का योग कितना हो जाएगा डियर स्टूडेंट, एक सौ अस्सी। नब्बे का पक्षांतर करेंगे तो पाँच एक्स बराबर एक सौ अस्सी माइनस नब्बे हो जाएगा। तो पाँच एक्स बराबर हमारे पास कितना आ गया स्टूडेंट, ये आ गया नब्बे, कितना आ गया नब्बे। अब जब एक्स बराबर हमारे पास देखिए नब्बे भागे पाँच एक्स बराबर नब्बे आया, तो एक्स का मान पाँच का भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा अठारह। अब यदि एक्स का मान अठारह है तो दो एक्स बराबर छत्तीस हो जाएगा और तीन एक्स बराबर चौवन हो जाएगा। हमने यहाँ पे एक्स का मान रख दिया। अब देखिए इस वाली लाइन को आप ध्यान से देखिए तो ये दोनों रैखिक युग्म है बी और सी।
क्या है? रैखिक युग्म है, और रैखिक युग्म वाले कोणों का योग 180 होता है, तो बी और सी इन दोनों का योग कितना हो जाएगा? 180 हो जाएगा। वही हमने यहाँ पे लिखा, बी प्लस सी कितना हो जाएगा? 180 हो जाएगा। कैसे? रैखिक युग्म से। बी का मान हमें पता है चौवन, तो चौवन रख देंगे, प्लस सी बराबर 180, चौवन का पक्षांतर करेंगे तो सी का मान कितना आ जाएगा बेटा? 126 डिग्री। ऐसे आपको हल करना है, ठीक है। तो कितना सरल क्वेश्चन आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, question number third. Question number third देखिए बहुत ही सरल है, मैं आपको इसी में समझा देता हूं, ठीक है, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है। हमें ये पता है कि एक सीधी रेखा पर बनने वाले कोणों का योग 180 होता है एक और, ठीक है। क्वेश्चन में दिया था x plus y w plus z के बराबर है, इन दोनों योग का, इन दोनों कोणों का योग इन दोनों कोणों के योग के बराबर है। हम जानते हैं कि एक बिंदु पर बनने वाले सभी कोणों का योग कितना होता है? 180 होता है, ये तो आपको पता है। तो हम लिखेंगे x plus y plus w plus z बराबर 360। अब क्वेश्चन में दिया है कि x plus y w plus z के बराबर है, तो जहां पे x plus y हम वहां पे w plus z रख देंगे, ठीक है। तो देखिए x plus y का मान कितना आ जाएगा, एक 360 का हम आधा कर देंगे तो कितना आ जाएगा? 180 आ जाएगा, ठीक है, 180 आ जाएगा। थोड़ा सा डिटेल में इसमें नहीं लिखा है, डिटेल में कैसे लिखना है मैं आपको दिखा रहा हूँ थोड़ा सा यहाँ पे। देखिए आपका जो अगला क्वेश्चन स्टूडेंट, डियर स्टूडेंट, ये है, ठीक है, ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। इसमें ये देखिए x plus y plus z plus w तीन सौ साठ। अब x plus y की जगह में हम क्या रख देंगे? W plus z, तो टू डब्ल्यू और टू जेड का मान 360, तो w और z का मान 180 हो जाएगा। किन्हीं दो कोणों का योग हमने 180 प्रूफ कर दिया, मतलब ए ओ बी जो है क्या है? सीधी रेखा है, और W और Z क्या है? एक ही ओर है, और यदि एक ही ओर बनने वाले कोणों का योग 180 है, मतलब ये रेखा कैसी है? सीधी रेखा है। ये हमें प्रूफ करना था। अगला प्रश्न आप लोग के सामने है ये क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार में देखिए ये आपके सामने क्वेश्चन है, ठीक है। इसको कैसे समझाना है मैं कई बार आपको समझा चुका हूँ, ठीक है। आप जाके हमारे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। बाकी आप यहाँ पे इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको तैयार कर लीजिए, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये रहा 2022, 20, 19, 18, चार साल कंटिन्यू आया, आप देख सकते हैं 18, 19, 20 और 22। देखिए हमें ज्ञात क्या करना था, यक्स और वाई के मान दर्शान ज्ञात करना था, और ये दर्शाना था कि ये भी जो है पैरेलल है सी डी के, ठीक है। ए बी किसके पैरेलल है, सी डी के पैरेलल है, हमें ये दर्शाना था। अब समझिए इसको हम थोड़ा सा डिटेल में बताएंगे। देखिए पहले तो हम यक्स और वाई का मान निकालेंगे, तो यदि ये 50 है डियर स्टूडेंट तो ये कितना हो जाएगा, देखिए इन दोनों का योग 180 होगा, कितना होगा 180, दोनों रैखिक युग्म है तो 180 में से मैं 50 घटा दूंगा तो यक्स का मान निकल जाएगा। वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। 50 प्लस यक्स कितना हो जाएगा, 180 हो जाएगा, तो यक्स का मान कितना आ जाएगा डियर स्टूडेंट, यक्स का मान हो जाएगा 130, कितना हो जाएगा 130। और साथ ही साथ यदि हम वाई का मान निकालें तो देखिए ध्यान से, ये दोनों शीर्ष अभिमुख कोण हैं। कैसे हैं? वर्टिकली अपोजिट एंगल हैं और वर्टिकली अपोजिट एंगल आपस में बराबर होते हैं। तो यदि ये 130 तो बाई भी कितना हो जाएगा? 130, बाई बराबर 130। कैसे? तो शीर्ष अभिमुख कोण से। अब देखिए यदि ये दोनों कोण बराबर हैं यक्स और वाई, और हमें दिख रहा है कि यदि ये, ये दोनों क्या है, एकांतर कोण है, और यदि किन्हीं दो रेखाओं पे बनने वाले एकांतर कोण आपस में बराबर हैं तो ये दोनों रेखाएं आपस में क्या होंगी, समांतर होंगी, पैरेलल होंगी। तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि यक्स और वाई आपस में बराबर है और साथ ही साथ ये दोनों क्या है, एकांतर कोण है और एकांतर कोण बराबर है, जिस वजह से ए बी पैरेलल हो जाएगा सी डी के, ए बी समांतर हो जाएगा सी डी के। ठीक है, इसके बाद जो आपका अगला प्रश्न है स्टूडेंट एग्जाम में आने वाला वो ये है क्वेश्चन नंबर सेवन। इसको भी आप देख लीजिए कैसे हल करना है, बहुत ही सरल है। ठीक है, हमें क्या पता था, 126 पता था, जी ई डी, जी ई डी, हमें इन दोनों कोणों का योग कितना पता है, 180। निकालना क्या है, एंगल ए जी ई। देखिए मैं यहीं पे शॉर्ट में बता दे रहा हूँ, ए जी ई, यदि ये 126 है बेटा तो ये भी 126 होगा। कैसे? एकांतर कोण से, तो ए जी ई कितना हो जाएगा, 126 हो जाएगा। ये देखिए 126। इसके बाद जी ई एफ, जी ई एफ ये वाला हम कोण निकालेंगे। देखिए दोनों का योग 126 है और ये 90 है, 126 में 90 घटा देंगे तो ये आ जाएगा, कितना आ जाएगा, 126 में 90 घटाएंगे तो 36, ये देखिए 36 रहा। ठीक है, अगला क्या निकालना था, एंगल एफ जी ई, समझिएगा एफ जी और ई, एफ जी ई, हमें ये वाला एंगल निकालना है। आप समझिए इन दोनों कोणों का योग 180 होगा, होगा कि नहीं होगा, दोनों रैखिक युग्म है, और ये वाला कोण तो हमारा कितना है, 126 है, तो 180 में हम 126 घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, चौवन। कितना आ जाएगा बेटा, चौवन। आप देख सकते हैं ये चौवन ही होगा, ये देखिए चौवन डिग्री। ठीक है, तो इस तरह से आपको क्वेश्चंस को हल करने हैं। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न आप लोग के सामने ये रहा। यदि ये क्वेश्चन आता है एकांतर कोण के कोण पर आधारित तो इसको भी आप हल कर लीजिएगा। देखिए इसमें करना कैसे है हम थोड़ा सा आपको बता रहे हैं। यहाँ से यहाँ एक हम अपने, अपने से एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, एक लाइन अपने से क्या कर देना है डियर स्टूडेंट, ड्रॉ कर देना है। अब समझिएगा यहाँ पे हमें निकालना क्या था, Q R S, Q R S ये वाला निकालना था। देखिए इन दोनों कोणों का योग 180 होगा, कितना होगा 180। तो यदि ये 110 है तो ये कितना होगा बेटा, ये हो जाएगा 70, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 170। ठीक है, अब देखिए यदि हम ये लाइन या ऐसे ड्रॉ करेंगे तो ये 130 है तो यहाँ पे जो एंगल बनेगा 50 होगा। ठीक है, क्यू एम आर, देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, क्यू एम आर, ठीक है। यहाँ पे फिगर थोड़ा सा डिस्टर्ब बना है, मैं आपको यहाँ पे अच्छे से बता के समझा रहा हूँ, देखिएगा समझिएगा थोड़ा सा ध्यान से। आपके सामने ऐसा था, ठीक है, और एक लाइन ऐसे है, एक लाइन आपके सामने ये है और एक लाइन ये है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। इसका नाम है पी, इसका नाम है क्यू, इसका नाम है आर और इसका नाम है डियर स्टूडेंट एस, ठीक है। इसका मान कितना दिया है, यस। हमें केवल ये वाला एंगल पता है, कौन सा, R S T. R S T कहाँ पे है, देखिए यहाँ पे हमें क्या क्या पता था, हमें पता था पी क्यू आर एक सौ दस, पी क्यू आर कहाँ पे है, पी क्यू आर ये है एक सौ दस, यहाँ पे हम लिख लेंगे एक सौ दस, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पे टी था, ठीक है, आर एस टी ये वाला कोण पता था डियर स्टूडेंट एक सौ तीस, तो इसको हमने एक सौ तीस दे दिया, ठीक है। और क्या दिया है, पी क्यू जो है पैरेलल है एस टी के, पी क्यू जो है एस टी के पैरेलल है, ये दिया है। हमें क्यू आर एस बताना है, हमें ये वाला एंगल बताना है। तो कैसे निकालेंगे देखिएगा, हम यहाँ पे एक लाइन अपने से ड्रॉ कर देंगे, इसके पैरेलल, इसके पैरेलल एक लाइन हम क्या कर देंगे, ड्रॉ कर देंगे, ध्यान से समझिएगा। अब हम जानते हैं डियर स्टूडेंट कि तिर्यक रेखा की एक ही ओर बनने वाले कोणों का योग एक सौ अस्सी, तो यदि ये एक सौ तीस तो ये कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा, क्योंकि दोनों का जोड़ एक सौ अस्सी होना चाहिए। तो एंगल, इसका नाम हम दे देते हैं M, angle S R M कितना हो जाएगा डियर स्टूडेंट, ये हो जाएगा पचास डिग्री। ये कितना आ गया हमारे पास, पचास डिग्री हो गया। अब देखिए ये रेखा जो है इसके समांतर है और इसके समांतर ये है, तो पी क्यू जो है किसके समांतर हो जाएगा डियर स्टूडेंट, आर एम के समांतर हो जाएगा। किसके समांतर हो जाएगा, आर एम के। अब देखिए यदि ये एक सौ दस है ना, तो इन दोनों कोणों का योग भी एक सौ दस होगा, ठीक है। और इन दोनों कोणों का नाम क्या है समझिएगा, एंगल पी क्यू आर किसके बराबर हो जाएगा, इन दोनों कोणों के। इसका नाम क्या है, angle Q R S plus इसका मान कितना है पचास, तो पचास डिग्री ये आ गया। इसका मान हमें एक सौ दस पता है, तो यहाँ पे लिख देंगे डियर स्टूडेंट एक सौ दस डिग्री। यहाँ पे कितना है क्यू आर एस, ठीक है, यहाँ पे बीच में बराबर साइन था तो बराबर क्यू आर एस प्लस पचास, पचास का पक्षांतर करेंगे तो एंगल क्यू आर एस हमारे पास आ जाएगा डियर स्टूडेंट एक सौ दस में से पचास घटा देंगे कितना आ जाएगा साठ डिग्री। तो आपका करेक्ट आंसर आएगा साठ, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे दूसरे मेथड से किया लेकिन आंसर कितना आया साठ आया है, तो साठ आपको लाना है। यदि ये क्वेश्चन आता है तो बहुत ही सरल है डियर स्टूडेंट। यदि ये एक सौ सत्ताईस है तो इन दोनों का योग एक सौ सत्ताईस होगा, और एक सौ सत्ताईस देखिए कितना होगा एक सौ सत्ताईस, एक सौ सत्ताईस में हम पचास घटा देंगे तो बाई का मान आ जाएगा। बाई का मान कितना आ जाएगा, एक सौ सत्ताईस में पचास घटाएंगे सतहत्तर, ये आ गया आपके सामने सतहत्तर। और यक्स देखिए ये पचास है ये यक्स है, ये दोनों एकांतर कोण है। एकांतर कोण मतलब अलग अलग साइड पे एक ये और एक ही एक ही रेखा पर, तो ये पचास तो ये भी पचास, यक्स बराबर पचास, यक्स बराबर पचास और वाई बराबर सतहत्तर, ये आपका आंसर।
ठीक है, तो ये सारे प्रश्न हैं जो आपके एग्जाम में आते हैं। एक और प्रश्न है, इसको भी आप देख लीजिए, बहुत ही सरल है। इन दोनों का अनुपात दिए है पाँच एक्स और सात एक्स, तो यदि ये पाँच एक्स तो ये भी पाँच एक्स, ये सात एक्स तो ये भी सात एक्स, तीनों कोणों के, चारों कोणों का योग तीन सौ साठ मान रख देंगे, अलग अलग आ जाएगा। ठीक है, इस तरह से आपको हल कर लेना है। तो I hope ये सारे सवाल आपको समझ में आया होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।